अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। आज की इस यूनिक वीडियो में हम डिस्कस करेंगे national savings ऑर्गेनाइजेशन, इसके जो Saving accounts हैं वो, और साथ में इसके जो सेविंग certificates हैं जो ये गवर्नमेंट की तरफ से इशू किए जाते हैं जनरल पब्लिक को, उनकी इकसाम, साथ में जो Saving accounts ये ऑफ़र करते हैं वो भी आपसे डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये किस लिए वीडियो मैंने बनाई है उसकी रीज़न दो हैं। एक तो ये कि आप national savings ऑर्गेनाइजेशन में जो रिसेंटली जॉब अनाउंस हुई हैं जिसमें Junior national saving officer की सीटें हैं और साथ में Assistant national saving officer की जो सीटें हैं, इन दो पोस्ट्स का जो ख़ास तौर पे इनका रिटन टेस्ट कंडक्ट होगा उसमें जो सब्जेक्ट रेलेवेंट में या national savings ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें इनके Saving account और इनके जो certificates हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो इशू किए जाते हैं वो उनके बारे में पूछा आपसे जा सकता है। ठीक है, इस वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। तो हम शुरू करते हैं national savings ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, दूसरा इसका पर्पज़ बनाने का ये है कि जो आमतौर पर ना लोग पूछ रहे होते हैं कि national savings के जो certificates हैं उनका रेट क्या है, क्योंकि इसके रेट चेंज हो रहे होते हैं, जो प्रॉफिट के जो रेट है ना इसके, क्योंकि लोग इन्वेस्टमेंट इसमें करते हैं, पैसा इसमें जमा कराते हैं, certificates वगैरह परचेज़ करते हैं, तो उस उस पर गवर्नमेंट जनरल पब्लिक को एक रेशो प्रॉफिट, एक रेट जो है ना वो इनको ऑफ़र करती है। तो ये है कि वो जो ऑफ़र रेट है गवर्नमेंट की तरफ से वो सर्टिफिकेट टू सर्टिफिकेट वेरी कर रहा होता है, लेकिन इनके इंटरेस्ट रेट जो है ना वो अमूमन लोग पूछ रहे होते हैं। तो इस वीडियो में आप आपको सबसे पहले वो इंटरेस्ट रेट ही नज़र आएंगे। देखें स्क्रीन पर जो टैब चल रही है इसमें आपको देखें सबसे पहले Saving account है, यहाँ पर आ रहा है कि twenty point five zero percent जो ऑफ़र किया जा रहा है इनके ज़रिए। इसी तरह Special saving account जो है first five profits fifteen point seven percent, six profit इनका sixteen point six percent, Pensioner benefit account जो है बेनिफिट अकाउंट उसमें fifteen point three six percent है। इसी तरह shuhda family welfare account fifteen point three six percent, इस तरह सर्वा इस्लामिक Saving account जो है वो सीसा इसको बोलते हैं twenty point five percent offer है इसकी। और इस तरह सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट जो है सीटा इसको बोलते हैं, वन ईयर का है ये nineteen point one zero percent है, थ्री इयर्स का इसमें fifteen point two five percent and five years का fourteen point six seven six percent है। तो ये उन तमाम की जो है वो परसेंटेज आपके सामने आ गई है। तो जब आप इनकी जो मेन ऑफिशियल वेबसाइट है national savings ऑर्गेनाइजेशन की, जब ये आप ओपन करते हैं तो उसमें टैब चल रही होती है, वहाँ से आप इनको व्यू कर सकते हैं कि इनका लेटेस्ट प्रॉफिट जो ये ऑफ़र कर रहे हैं Saving accounts पर वो क्या है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चलते हैं। इसकी नेक्स्ट टैब में ये जो रिसेंटली वैकेंसीज अनाउंस हुई हैं उनकी डिटेल यहाँ पर लिखी हुई है। एडवर्टाइजमेंट भी आप यहाँ से व्यू कर सकते हैं और अप्लाई करने का जो तरीका था, जो क्योंकि मेरे ख्याल से डेट निकल गई है, शायद डेट इन्होंने एक्सटेंड की है छः जुलाई तक, तो वो भी आपको यहाँ से मालूम हो सकता है।
नेक्स्ट जो है इसमें हमारे पास वो जो Saving accounts हैं उनकी डिटेल आएगी कि सबसे पहले जो Saving account है वो क्या है। ये यहाँ पर आ गया, देखें लिखा हुआ है Saving account. जब इस टैब पर आप क्लिक करते हैं तो आपको Saving account की जो डिटेल है वो आपके सामने आ जाती है। अच्छा, जब मैंने इस ऑर्गेनाइजेशन में काम किया था तो उस टाइम Saving account इन्होंने लॉन्च किया था। पहले ये था कि जो certificates इशू किए जाते थे जनरल पब्लिक को, तो उनके लिए एक पासबुक इशू की जाती थी और उसी पासबुक पर मंथली जो है उनको प्रॉफिट दिया जाता था और वो पासबुक लेके आते थे, साथ में चेक बुक लेके आते थे और चेक बुक के थ्रू वो अपना प्रॉफिट वहाँ से, जिस तरह बैंक से पैसे विदड्रा किए जाते हैं तो यहाँ से जो है वो अपना प्रॉफिट यहाँ से विदड्रा कराते थे चेक बुक के थ्रू और वो पासबुक के थ्रू। लेकिन बाद में इन्होंने कहा कि जो जो जिन्होंने certificates लिए हुए हैं उनका जो मंथली प्रॉफिट बनता है उन सब के लिए एक Saving account ओपन कराया जाए और तमाम सर्टिफिकेट जो उन्होंने इशू जनरल पब्लिक के पास हैं वो certificates, फॉर एग्जांपल अगर किसी के पास दो certificates हैं तो उन दोनों certificates का जो प्रॉफिट बनता है वो उनके Saving account के साथ उसको अटैच किया जाए और फिर वो उनका मंथली प्रॉफिट उस Saving account में ट्रांसफ़र होगा ऑटोमेटिकली और वो लोग जो है एटीएम के थ्रू अपना जो प्रॉफिट है वो किसी भी बैंक से या National savings के सेंटर से वो विदड्रा करा सकते हैं। ठीक है, तो ये Saving account उस टाइम इन्होंने लॉन्च किया था। तो कुछ साल ही हुए हैं Saving account यहाँ पर ओपन होना शुरू हुआ है। नेक्स्ट जो अकाउंट इन्होंने ऑफ़र किया हुआ है वो Pensioner Benefit account है। अब Pensioner Benefit account इसके नाम से ही साफ ज़ाहिर है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये पेंशनर्स के लिए भी एक अकाउंट ओपन करती है। यानी जो लोग गवर्नमेंट सर्वेंट हैं वो रिटायर होते हैं सिक्सटी इयर्स ऑफ एज या उनकी जो क्वालिफाइंग सर्विस है उसको कंप्लीट करने के बाद, तो वो इनके लिए जो है एक ऑफ़र करता है एक अकाउंट, वहाँ पर वो अपना पैसा जमा करा सकते हैं और वहाँ से पेंशन के तौर पर तो गवर्नमेंट की तरफ से उनको पैसा मिलता ही है, लेकिन यहाँ से उनको एक ख़ास रेट पर जो है प्रॉफिट दिया जाता है। तो ये अकाउंट सिर्फ जो है पेंशनर्स के लिए ओपन हो सकता है, किसी और जनरल पब्लिक में किसी भी पर्सन के लिए ओपन नहीं हो सकता। तो Pensioner Benefit benefit account के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट है वो Special saving account है। इस पर भी एक गवर्नमेंट की तरफ से एक ख़ास परसेंटेज इस पर इसको दिया जाता है प्रॉफिट। तो ये कि ये जनरल पब्लिक में से किसी के लिए भी ओपन किया जा सकता है। नेक्स्ट जो है हमारे पास shuhda family welfare account. Pakistan army से जो पर्सनल हैं वो अगर दौरान सर्विस उनकी शहादत हो जाती है तो उनकी फैमिलीज़ के लिए एक अकाउंट खोला जाता है यहाँ पर National savings के अंदर, उसको shuhda family welfare account बोला जाता है। और इसमें पैसे जब वो जमा कराते हैं तो उस पर एक ख़ास परसेंटेज जो है प्रॉफिट उनको दिया जाता है मंथली बेसिस पर shuhda की फैमिलीज़ को। तो ये सिर्फ shuhda की फैमिलीज़ के लिए ओपन हो सकता है, बाकी जनरल पब्लिक के लिए इसको ओपन नहीं कर सकते अकाउंट को। ठीक है, ये वो अकाउंट हैं जो National savings जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ़र करता है। नेक्स्ट जो है हमारे पास ये certificates हैं, ये इसका जो है कि आप इसको वर्क बोल सकते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन का। तो इसमें जो है सर्टिफिकेट जो इशू किए जाते हैं ये सामने आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पर Defence saving certificate है। ये जो सर्टिफिकेट है ये उनके लिए इशू किया जाता है जो जो बच्चे होते हैं उनके नाम पर जो है वो सर्टिफिकेट इशू किए जाते हैं, ख़ास मुद्दत के लिए होते हैं और उसके मुद्दत के बाद जो उनका जो पैसा है वो काफ़ी गुना बढ़ चुका होता है क्योंकि इन्वेस्टमेंट की जाती है बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में गवर्नमेंट की तरफ से और फिर वो पैसा जो है बाद में उनको जब वो थोड़े बालिग हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, फिर उनको पैसा वापस किया जा सकता है। इसके अलावा जो है इसमें एक सर्टिफिकेट है Behbood saving सर्टिफिकेट। ये Behbood saving सर्टिफिकेट सिर्फ बुज़ुर्गों के लिए होता है। ये वो जिनकी सिक्सटी ईयर से ज़्यादा है एज या उनको सीनियर सिटीज़न भी बोल सकते हैं। सीनियर सिटीज़न अगर कोई है तो वो Behbood saving सर्टिफिकेट वहाँ से ले सकता है, इन्वेस्टमेंट अपनी कर सकता है और इस पर एक ख़ास परसेंटेज प्रॉफिट की दी जाती है, बाकी के मुकाबले में इसकी ज़्यादा होती है वैसे। इसके बाद जो है हमारे पास ये डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट मैंने आपको बता दिया है। Regular income certificate, regular income certificate ऐसा सर्टिफिकेट होता है जो रेगुलरली आपको इनकम देता है, यानी इसकी एक ख़ास मुद्दत नहीं होती। ये महीने के लिए भी हो सकता है, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए भी हो सकता है। तीन महीने बाद आप इसकी जो इनकम है इससे, इसके जो सर्टिफिकेट से हासिल होने वाली वो विदड्रा करा सकते हैं। कुछ certificates ऐसे होते हैं उसमें पाँच साल या दस साल बाद ही आपको प्रॉफिट मिलता है, लेकिन ये जो है एक किस्म की आपकी रेगुलर इनकम होती है। अगर यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उससे जो हासिल होने वाला प्रॉफिट है वो रेगुलर इनकम के तौर पर आप यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए इस सर्टिफिकेट का नाम रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट है, ये भी बिल्कुल उसी तरह है। तो इस तरह का सर्टिफिकेट पर भी एक गवर्नमेंट की तरफ से प्रॉफिट परसेंटेज होती है। ये सर्टिफिकेट बेसिकली इशू करने का मकसद यही होता है कि डिफरेंट काइंड के सर्टिफिकेट इशू किए जाएं और हर सर्टिफिकेट की जो नौइयत है वो दूसरे से डिफरेंट हो, ताकि जो जनरल पब्लिक है वो अपनी सहूलत के मुताबिक certificates को परचेज़ कर सकें। अगर किसी सर्टिफिकेट की परसेंटेज रेशो प्रॉफिट की ज़्यादा है तो उसकी मियाद जो है वो भी ज़्यादा होगी, यानी उसका प्रॉफिट आप देर से निकलवा सकते हैं। इसी तरह अगर कोई सर्टिफिकेट की जो परसेंटेज है वो कम है, it means कि वो रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट है, आप उसकी जो विदड्रा है उसका प्रॉफिट वो जल्दी करा सकते हैं वहाँ से। ये शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट, इसके नाम से ही साफ ज़ाहिर है कि शॉर्ट टर्म के लिए इसको फ़िक्स किया जाता है। अगर आपके पास पैसा है, इन्वेस्टमेंट कर, करना चाहते हैं national savings के अंदर, तो ये है कि आप शॉर्ट टर्म के लिए, यानी एक तो लॉन्ग टर्म होता है, आप एक साल के लिए पैसा सपोज़ जो है वो इसमें जमा करा सकते हैं national savings में, और national savings के बदले में आपको एक सर्टिफिकेट इशू करता है जिसको शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेट बोलते हैं, ठीक है। शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेट का जो फ़ायदा वो ये होता है कि ये शॉर्ट टर्म में आप इसको मुकम्मल पैसे भी इसके निकलवा सकते हैं, यानी जितने पैसे आपने जमा कराए थे, सर्टिफिकेट परचेज़ किया था, वो विद प्रॉफिट आप उसको शॉर्ट टर्म के अंदर निकलवा सकते हैं।
Behbood saving certificate मैंने आपको बता दिया है। अच्छा, आपने पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से तमाम certificates की डिटेल ऑफिशियल वेबसाइट से आप हासिल कर सकते हैं। अगर इस पर आप क्लिक करें किसी भी सर्टिफिकेट या किसी भी अकाउंट पर, तो उसकी मुकम्मल डिटेल आपके पास आ जाती है कि इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं, ठीक है। वो रिक्वायरमेंट्स वगैरह आप यहाँ से स्टडी कर सकते हैं सर्टिफिकेट के बारे में, और साथ में जो ये अकाउंट्स मैंने आपको बताए हैं अकाउंट्स की डिटेल आप यहाँ से मालूम कर सकते हैं। तो ये आपके यकीनन पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि अगर ये पेपर बनाया National savings ऑर्गेनाइजेशन ने ख़ुद से, बिकॉज़ अभी तक इसमें किसी किस्म की टेस्टिंग एजेंसी शामिल नहीं है, तो फिर यकीनन वो National savings के बारे में आपसे क्वेश्चंस लाजमी पूछेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो इसकी रिक्वायर्ड क्वालिफ़िकेशन है उसके हिसाब से जो है वो अकाउंटिंग एंड फाइनेंस के जो स्टूडेंट्स हैं या स्टैटिस्टिक्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके हवाले से जो है वो ये कि उनको सब्जेक्ट के हवाले से कुछ ना कुछ लाजमी पूछा जाएगा। जैसे अकाउंटिंग के क्वेश्चंस होते हैं, फाइनेंस के क्वेश्चंस होते हैं, वो लाजमी आएंगे। बाकी जनरल एबिलिटी असेसमेंट टेस्ट होगा जिसमें जो है परसेंटेज वाइज ट्वेंटी परसेंट आपको इंग्लिश का हो सकता है, ट्वेंटी परसेंट जी के या करंट अफेयर का हो सकता है। इसी तरह ट्वेंटी परसेंट आपकी इस्लामिक स्टडीज़, कंप्यूटर स्टडीज़ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लेकिन सब्जेक्ट रेलेवेंट की अगर हम बात करें तो उसमें अकाउंटिंग एंड फाइनेंस और प्लस ये National savings ऑर्गेनाइजेशन के जो क्वेश्चंस हैं ये भी आप साथ में प्रिपेयर करें। Thank you.